हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल Tour Calculator में। और आज हम लेकर चलेंगे दोस्तों आपको स्वर्ग। हाँ दोस्तों, आज हम भारत में स्थित धरती के स्वर्ग की बात करेंगे और स्वर्ग में स्थित एक बहुत ही खूबसूरत पर्यटक स्थल Gulmarg की बात करेंगे। हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे कश्मीर में स्थित Gulmarg की। एक बहुत ही खूबसूरत पर्यटक स्थल है दोस्तों, जहाँ हर व्यक्ति एक बार जरूर जाना चाहता है, खासकर नवविवाहित जोड़ों, न्यू मैरिड कपल के लिए ये एक हनीमून डेस्टिनेशन के रूप में बहुत ही खूबसूरत पर्यटक स्थल है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसी Gulmarg की हर वो जानकारी जो आपको घूमने जाने के पहले चाहिए होगी। तो दोस्तों, Gulmarg कैसे पहुँचे, Gulmarg कहाँ रहें, Gulmarg में क्या क्या घूमने को, इन सारी बातों की जानकारी दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दूंगा। दोस्तों तो वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, Gulmarg श्रीनगर से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो अगर आप Gulmarg आना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको श्रीनगर पहुंचना पड़ेगा। तो श्रीनगर पहुंचने के लिए दोस्तों, अगर आप बाई ट्रेन का यूज करते हैं तो सबसे पहले आपको जम्मू आना होगा। दोस्तों, जम्मू आने के लिए सभी शहरों से, सभी जगहों से आपको ट्रेन की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी मिल जाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले आप जम्मू आ जाएँ। जम्मू से दो तरीके हैं दोस्तों जाने के लिए। एक तो आप बाई रोड जा सकते हैं, जिसका किराया प्रति व्यक्ति का करीब राउंड ट्रिप का आपको 3000 के आसपास लगने वाला है। दोस्तों, अगर आप श्रीनगर में ट्रेन का सफ़र करना चाहते हैं तो फिर दोस्तों इसके लिए एक दूसरा ऑप्शन भी है। आप उधमपुर से या जम्मू से ही बनिहाल चले आएँ। उधमपुर से बनिहाल की दूरी 90 किलोमीटर होगी और जम्मू से बनिहाल की दूरी 130 किलोमीटर के आसपास पड़ती है। तो आप दोस्तों उधमपुर से या जम्मू से बनिहाल चले आएँ। बनिहाल जाने के लिए आपको प्रति व्यक्ति का 300 से 400 रुपये तक का टैक्सी का चार्ज लेगा। तो आप बनिहाल रेलवे स्टेशन चले आएँ। बनिहाल रेलवे स्टेशन से श्रीनगर रेलवे स्टेशन आने के लिए दोस्तों आपको ट्रेन मिल जाएगी। ट्रेन की टाइमिंग अलग अलग होती है, लेकिन आपको किराया मात्र 40 रुपये लगने वाला है दोस्तों। और जो नज़ारे नज़र आएंगे दोस्तों, आप स्विट्जरलैंड भूल जाओगे। अगर दोस्तों आप सर्दियों के मौसम में आ रहे हैं बनिहाल से श्रीनगर, तो इस ट्रेन के रास्ते में दोस्तों आपको चारों तरफ, और ये सफ़र दोस्तों आपको करीब 3 से 4 घंटे का लगने वाला है। अगर दोस्तों आप बाई एयर आना चाहते हैं तो आपको दिल्ली से या कोलकाता से, ये सभी जगहों से डायरेक्ट फ्लाइट आपको श्रीनगर के लिए अच्छी कनेक्टिविटी के साथ उपलब्ध है। तो आप दोस्तों डायरेक्ट श्रीनगर एयरपोर्ट आ सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कहाँ रहा जाए, श्रीनगर में रहना ज़्यादा सही होगा या Gulmarg में। दोस्तों Gulmarg में एक छोटा सा जगह है, इसलिए वहाँ पे होटल्स भी कम है। 60-65 होटल्स ही टोटल होंगे, जहाँ थोड़ा कॉस्टली होटल्स मिलते हैं। तो आप कोशिश करें श्रीनगर में ही अपना स्टे ले लें। अगर दोस्तों आप Gulmarg में नाइट स्टे करना चाहते हैं तो आप Gulmarg का भी ऑप्शन ले सकते हैं, लेकिन Gulmarg के होटल्स आपको श्रीनगर से थोड़े कॉस्टली मिलेंगे, जो कि 2-2.5 हज़ार रुपये से स्टार्टिंग होगा, जबकि श्रीनगर के होटल्स आपको 1000-1200 रुपये से स्टार्टिंग होने मिल जाएंगे।
दोस्तों अब बात करते हैं खाने पीने की। श्रीनगर में दोस्तों वेज वालों को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि वेज के होटल्स कम है, नॉन वेज वाले आइटम काफ़ी मिलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों श्रीनगर से Gulmarg कैसे पहुंचा जाए। तो श्रीनगर से Gulmarg पहुंचने के लिए दोस्तों आप शेयर टैक्सी भी कर सकते हैं। अगर आप शेयर टैक्सी करते हैं तो सबसे पहले आपको श्रीनगर से टनमर्ग जाना होगा, जो करीब 25 किलोमीटर की दूरी पड़ती है। उसके लिए आपको 150 से 200 का किराया देना होगा। उसके बाद दोस्तों टनमर्ग से Gulmarg पहुंचने के लिए दोबारा टैक्सी करनी पड़ेगी, जिसका किराया भी 150 से 200 के करीब होगा और आप Gulmarg पहुंच जाएंगे। दूसरा तरीका है दोस्तों आप डायरेक्ट टैक्सी बुक कर लें, जो कि करीब 2000 रुपये का चार्ज लेगी श्रीनगर से Gulmarg के लिए, साथ ही साथ राउंड ट्रिप के लिए। तो दोस्तों आप अपनी सुविधा अनुसार टैक्सी बुक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप Gulmarg में नाइट स्टे करना चाहते हैं तो आप कोशिश करें शेयर टैक्सी से Gulmarg टनमर्ग होते हुए पहुंच जाएं, ताकि आपको जब अगले दिन रिटर्निंग हो तो दूसरा उधर से शेयर टैक्सी करके आप वापस श्रीनगर आ सकें। अगर दोस्तों आप सर्दियों के मौसम में जाते हैं और बर्फ़ देखना चाहते हैं तो Gulmarg में आपको काफ़ी अच्छी बर्फ़बारी मिल जाएगी और बर्फ़ चारों तरफ फैले हुए मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप ज़्यादा बर्फ़ में खेलना चाहते हो तो उसके लिए आप रोपवे से आगे जा सकते हैं। रोपवे का किराया दोस्तों दो स्टेज का अलग अलग है। अगर आप फर्स्ट स्टेज तक जाना चाहते हो तो उसका किराया करीब 800 रुपये है, लेकिन अगर सेकेंड स्टेज और लास्ट स्टेज तक जाना चाहते हो तो उसका किराया 1700 रुपये करीब पड़ेगा। लेकिन दोस्तों एक बात का ख्याल रखना, अगर आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो आप सेकेंड स्टेज ना जाएं तो बेहतर होगा, क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन की थोड़ी कमी आपको महसूस हो सकती है। अब बात करते हैं दोस्तों Gulmarg में क्या क्या देखने को है, क्या क्या करने को है। तो Gulmarg में दोस्तों चारों तरफ आपको बर्फ़ की चादरें देखने को मिल जाएगी अगर आप सर्दियों के मौसम में जाते हैं तो, और ये बर्फ़ आपको अप्रैल मई महीने तक भी आपको मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों अगर आप जून जुलाई के बाद किसी महीने में जाते हैं तो आपको इन बर्फ़ की जगह पर चारों तरफ हरियाली नजर आएगी और चारों तरफ पेड़ पौधे हरे हरे घास नजर आ जाएंगे।
दोस्तों अब बात करते हैं Gulmarg में क्या क्या करने को है। दोस्तों Gulmarg में काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ होती है, जिस कारण से यहाँ सबसे अधिक पॉपुलर है स्कीइंग। अगर आप स्कीइंग करने के शौकीन हैं दोस्तों और स्कीइंग करना चाहते हैं तो औली के बाद सबसे अच्छी जगह Gulmarg ही मानी जाती है। तो दोस्तों आप जब भी जाएँ तो Gulmarg में स्कीइंग जरूर करें। इसका कुछ चार्ज है तो दोस्तों आप चार्ज लिस्ट में देख सकते हैं, वहाँ चार्ज लिस्ट का बोर्ड लगा हुआ है।
आप अगर चाहो तो दोस्तों वहाँ टूर गाइड भी कर सकते हैं। हर एक्टिविटी का चार्ज लिस्ट जो भी होगा दोस्तों मैं आपको वीडियो में ही आगे मेंशन कर दूंगा। तो दोस्तों जब भी आप जाएं Gulmarg तो आप वहां स्कीइंग करना ना भूलें, क्योंकि औली के बाद अगर कोई बहुत बढ़िया जगह है स्कीइंग के लिए तो वो Gulmarg ही है। तो दोस्तों आप जब भी जाएं तो Gulmarg में स्कीइंग जरूर करें। Gulmarg में दोस्तों स्कीइंग के अलावा आपको स्लेज राइडिंग भी अवेलेबल है। तो स्लेज राइडिंग करना भी अगर आप चाहते हैं तो स्लेज राइडिंग भी कर सकते हैं। स्लेज राइडिंग का चार्ज आपको 1000 रुपया प्रति व्यक्ति का लगेगा, जिसमें आपको कई सारे पॉइंट भी वो घुमाएगा, साथ ही साथ एक ऊंचाई पे ले जाएगा। बाइक राइडिंग शुरू होती है उस जगह तक आपको ले जाएगा। तो जब भी जाएं दोस्तों आप Gulmarg तो बाइक स्नो राइडिंग करना ना भूलें। स्नो बाइक राइडिंग का चार्ज 1000 रुपया से स्टार्ट होता है। अगर आप शॉर्ट राइड करना चाहते हैं तो 1000 रुपये का चार्ज देना होगा, और अगर आप लॉन्ग बाइक राइड करना चाहते हैं तो 2000 रुपये का चार्ज आपको देना पड़ेगा।
बाइक राइडिंग के दौरान ही दोस्तों Gulmarg के काफ़ी सारे व्यू पॉइंट आपको दिखाया जाएगा। तो आप बाइक राइडिंग के दौरान बहुत सारे व्यू पॉइंट, चारों तरफ बर्फ के पहाड़, ये सब काफ़ी अच्छे अच्छे व्यू देख सकते हैं। दोस्तों Gulmarg से थोड़ी दूरी पे एक बहुत ही खूबसूरत जगह है दोस्तों, जो कि द्रंग वैली के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों जब भी आप जाएं द्रंग वैली जरूर जाएं। द्रंग वैली में एक बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है। इस वाटरफॉल को दोस्तों देखते ही बनता है, क्योंकि इस वाटरफॉल में पानी गिरते हुए जमा हुआ आपको दिख जाएगा, क्योंकि पानी इतनी ठंड होती है जिस कारण से पानी गिरते गिरते ही वो जम जाता है। यहाँ जाने के लिए दोस्तों आपको 16 किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ेगी। उसके लिए टैक्सी वाला आपको 1000 से 1500 रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज करेगा। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही खूबसूरत जगह है दोस्तों, आप जब भी जाए Gulmarg तो द्रंग वैली जरूर। अब बात करते हैं दोस्तों टोटल कितना खर्च होने वाला है। दोस्तों अगर आप 5-6 लोगों के ग्रुप में जाते हैं तो आपका खर्च करीब 30 से 35 हज़ार के बीच में लगने वाला है। तो दोस्तों आप इस हिसाब से देखा जाए तो प्रति व्यक्ति का 6 से 6.5 7 हज़ार तक का खर्च आने वाला है। दोस्तों इस विंटर आप जरूर जाएं Gulmarg, और Gulmarg में काफ़ी अच्छी बर्फबारी होती है, तो बर्फबारी का आनंद लें। Gulmarg में दोस्तों फरवरी मार्च तक काफ़ी अच्छी बर्फबारी मिल जाएगी, और अगर आप बर्फ देखने के शौकीन हैं तो बर्फ तो आपको अप्रैल मई तक मिल जाएगी Gulmarg में देखने को। तो दोस्तों जब भी आप जाएं इस वीडियो को एक बार जरूर देख लें। टूर गाइड के रूप में ये वीडियो आपको बहुत अच्छा हेल्प करेगी। अगले वीडियो दोस्तों मैं कोशिश करूंगा कश्मीर के ही दूसरे पर्यटक स्थल जैसे कि श्रीनगर और सोनमर्ग के बारे में बताऊं। तो जल्दी दोस्तों आपसे मिलता हूं अगले नए वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय दोस्तों। लेकिन जाने से पहले दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लें। अगर आपने Instagram पर मुझे फॉलो नहीं किया है तो Instagram पर भी Tour Calculator चैनल को फॉलो कर लें।